2023 में तमिल सिनेमा की उच्च बिंदुओं में से एक के रूप में कहा जाता है कि Ajith Kumar की Thunivu बॉक्स ऑफिस पर विजय की वारिसों से टकरा गई है। ट्रेड एक्सपर्ट्स का अनुमान है कि इस हफ्ते दोनों फिल्मों के बीच में बॉक्स ऑफिस पर टक्कर होने वाली है और यह देखना दिलचस्प होगा कि दोनों फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कैसा प्रदर्शन कर रही हैं। Thunivu एक हिस्ट थ्रिलर है जिसमें अजित एक बैंक लुटेरे की भूमिका निभा रहे हैं। ट्रेलर में उन्होंने एक बैंक को बंधक बना रखा है और एक बड़ी रकम की मांग कर रहे हैं। अपने पिछले उपक्रमों के विपरीत अजित फिल्म में एक ग्रे किरदार निभाते हुए नजर आ रहे हैं। इसमें अभिनेता मंजू वॉरियर, जॉन कोकिन, समुद्रकनी जैसे बड़े-बड़े दिग्गज हीरो भी हैं। फिल्म में गिबरन का संगीत है। Thunivu के निर्देशक एच विनोद ने पहले इंडियन एक्सप्रेस डॉट कॉम को बताया कि Thunivu एक बहुशैली फिल्म है जिसमें गाने, कॉमेडी, झगड़े और सब कुछ हैं जो एक व्यावसायिक फिल्म से आप उम्मीद रखते हैं। एक पंक्ति में यदि कहा जाए तो यह दुष्टों का खेल भी है। पूरी सिनेमा में जैसा कि कहा गया है कि सब कुछ है, गाने हैं, कॉमेडी है, झगड़े हैं, सब कुछ है, एक व्यावसायिक पिक्चर है। परंतु इस पिक्चर की मुझे एक बात बहुत ही अच्छी लगी जिसमें अजित ने एक मैसेज के रूप में दिया है, वह यह है कि किसी भी डॉक्यूमेंट्स को बिना ढंग से पढ़े सिग्नेचर नहीं करें, अर्थात अपना हस्ताक्षर नहीं करें। बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स जैसे म्यूचुअल फंड, आप एफडी जमा करते हैं किसी प्राइवेट बैंक में या कहीं भी चिट फंड वगैरह किसी भी जगह में आप पैसे जमा करते हैं तो उसके एक एक नूक एंड कॉर्नर को ठीक से पढ़िए, बिना पढ़े उसे न साइन कीजिए, ना ही वहां पैसा जमा कीजिए, क्योंकि इससे आपको बहुत बड़ा नुकसान होता है। इस पिक्चर में बहुत ही डिटेल से इस चीज को बताया गया है कि किस तरह से कुछ प्राइवेट बैंक्स खुद का लाभ कमाने के लिए पब्लिक को लूट रहे हैं। Thunivu picture में एक और बात भी मुझे अच्छी लगी कि बताया गया है कि परिस्थिति से आदमी को न भागना चाहिए, न सुसाइड कमेंट करने वाली जैसे हरकतें करनी चाहिए, क्योंकि अधिकांशतः ऐसा ही होता आया है कि पैसों की तंगी हो, कोई समस्या हो, तो लोग सबसे इजी सोल्यूशन सोचते हैं कि सुसाइड कर लें। आप अपने पीछे अपने परिवार वालों का क्या होगा यह सोचते ही नहीं हैं। इस बात को बहुत ही संजीदगी से, बहुत ही सुंदर तरीके से बताया गया है, क्योंकि कोई भी समस्या ऐसी नहीं है जिसका समाधान नहीं होता है। परिस्थिति से जूझना चाहिए, आदमी को डट कर मुकाबला करना चाहिए, इस चीज को बहुत ही अच्छी तरह से बताया गया है। भारतीय अभिनेता जो मुख्य रूप से तमिल में काम करते हैं, Ajith Kumar का जन्म 1 मई 1971 में हुआ था। आज तक उन्होंने करीबन 60 पिक्चरों में अभिनय किया है। उनके पुरस्कार में चार विजय पुरस्कार, तीन सिनेमा एक्सप्रेस पुरस्कार, तीन फिल्म फेयर पुरस्कार और दक्षिण तमिलनाडु राज्य फ़िल्म पुरस्कार भी शामिल हैं। अभिनय के अलावा अजित एक स्पोर्ट कार रेसर भी हैं। उन्होंने एमआरएफ रेसिंग सीरीज़ 2010 में भी भाग लिया था। वह एक रेस कार ड्राइवर बन गए हैं। मुंबई, चेन्नई, दिल्ली जैसे कई स्थानों में भारतीय सर्किट में प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। वह अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में फार्मूला चैंपियनशिप में दौड़ने वाले बहुत कम भारतीयों में से एक हैं। अजित ने अपने करियर की शुरुआत 1990 की तमिल फ़िल्म इन वीड इन कनवर में एक छोटी सी भूमिका के साथ प्रारंभ की थी। अजित ने 2003 फार्मूला एशिया बीएमडब्ल्यू चैंपियनशिप में भी गाड़ी चलाई थी। उन्होंने 2010 फार्मूला टू चैंपियनशिप में दो अन्य भारतीयों, अरमान इब्राहिम और पार्थिव सुरेश्वरन के साथ दौड़ लगाई थी। 1999 में सारण की अमर कलम की शूटिंग के दौरान अजीत ने अपनी सह कलाकार शालिनी को डेट करना शुरू किया और 2000 में शालिनी के साथ चेन्नई में उन्होंने शादी कर ली। आज उनके दो बच्चे भी हैं और बहुत ही खुशहाल फैमिली है। तो Radio Hindustan के मेरे दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अब अनुमति दें आरजे उमा प्रभाकरण को। फिर मिलूँगी इसी तरह सिनेमा की नई नई खबरों के साथ। तब तक करते रहें काम और सुनते रहें Radio Hindustan. जाते जाते इतना अवश्य कहूँगी दोस्तों, पानी बचाएँ, पानी बचाना सिखाएँ, पेड़ लगाएँ और पेड़ लगाना भी सिखाएँ। नमस्कार।